हेलो दोस्तों, राधे राधे, जय माता दी। स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज हम आपको एक छोटा सा उपाय बताने जा रहे हैं। नवरात्रि का शुभ दिन चल रहा है। नवरात्रि के इन नौ दिनों में माता के अलग अलग स्वरूपों की नौ दिन तक पूजा की जाती है। तो ऐसे में कल आपका नवमी तिथि है। नवमी तिथि के दिन आप नौकरी के लिए, व्यापार के लिए, लक्ष्मी प्राप्ति के लिए या किसी भी मनोकामना की पूर्ति के लिए यदि आप इस उपाय को करते हैं तो आपके घर में माता लक्ष्मी का अस्थायी रूप से वास होगा और माँ आपको आशीर्वाद देकर ही आपके घर से हो जाएंगी। आपके घर में कभी भी किसी चीज़ की कोई कमी नहीं होगी। इस उपाय को आप किसी भी मनोकामना की पूर्ति के लिए कर सकते हैं। तो आपको करना क्या है, कार्य को आप नवमी तिथि, दसवीं तिथि या शुक्रवार के दिन भी कर सकते हैं। जिस दिन आप इस कार्य को करें उस दिन आप थोड़ा जल्दी उठें, स्नान करें, स्वच्छ वस्त्र धारण करें, उसके बाद आप इस उपाय को करें। इस उपाय को आप सुबह के वक्त भी कर सकते हैं। सुबह के वक्त यदि आप करें तो आठ बजे के पहले करिएगा और शाम के वक्त प्रदोष काल में जब आप करते हैं तो आठ बजे के बाद ही इस उपाय को करिएगा। अब आपको लेना है अक्षत, हल्दी और एक घी का दिया। घी का दिया जो आप बना रहे हैं वो लंबी बाती का होना चाहिए, इस बात का आप विशेष ध्यान रखें। उसके बाद जो आपने हल्दी लिया है उस हल्दी से आपको स्वास्तिक बनाना है। पहला तीन स्वास्तिक आपको बनाना है और तीन दिए आपको लगाने हैं। पहला स्वास्तिक आप अपने घर के मंदिर में बनाएं जहाँ पे आप पूजा करते हैं। हल्दी से आपको स्वास्तिक बनानी है। स्वास्तिक बनाने के बाद थोड़ा सा अक्षत आप उस स्वास्तिक पर रख दें। उसके बाद एक दिया आप अपने भगवान के मंदिर में उस अक्षत के ऊपर एक दिया आप लगा दीजिएगा। उसके बाद वहाँ बैठकर माता लक्ष्मी का मनन करते हुए आप सच्चे दिल से पूजा करें। पाँच मिनट दस मिनट आप पूजा करें। दो दिया आप और लगाए हैं, उसे किस स्थान पे रखना है तो इस बात का आप विशेष ध्यान रखें। दिए घी का होना चाहिए और उसमें बाती जो है मौली का बनाइएगा, यानी कि बाती आपकी लाल होनी चाहिए। आप इस बात का विशेष ध्यान रखें, लंबी बाती हो और मौली की बाती हो, घी का दिया हो। उसके बाद आप थोड़ा सा हल्दी का स्वास्तिक जहाँ पे आपके घर में पानी रखा जाता हो, यानी कि आप अपने किचन में वहाँ पे एक स्वास्तिक बना लें, थोड़ा सा अक्षत रखें, उस पे एक दिया आप रख लें माता लक्ष्मी का स्मरण करते हुए। तीसरा दिया आप अपने घर के मुख्य द्वार पर रखें, अपने कुलदेवी का याद करते हुए, माता लक्ष्मी का ध्यान करते हुए, माता दुर्गा का ध्यान करते हुए आप अपने घर के मुख्य द्वार पर थोड़ा सा आप साफ कर लीजिए गंगा जल से। उसके बाद एक स्वास्तिक बनाएं, स्वास्तिक पे आप थोड़ा सा अक्षत रखें अक्षत रखने के बाद आप उस दिए को रख दीजिए। लंबी बाती का दिया होना चाहिए, मौली का दिया होना चाहिए, यानी कि बाती जो है आपका लाल होना चाहिए। इतना सा उपाय आपको करना है। यह उपाय आप नवमी, दसवीं या शुक्रवार के दिन भी कर सकते हैं। इस उपाय से आपके सभी कष्ट दूर होंगे, आपके घर में माता लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त होगा और जो भी आपके घर में क्लेश हैं, दुख हैं, वो दूर होंगे। आप इसे चाहें तो पांच शुक्रवार भी कर सकते हैं, नहीं तो आप कल इस उपाय को ज़रूर करें। तो आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, ताकि इस तरह की जो भी वीडियो हम सबसे पहले आपके पास पहुंचा सकें।